समुद्रपुर तालुका की घटना जिले में सोयाबीन की फसल पर भारी बारिश के कारण फली भरने की स्थिति में आई सोयाबीन की फसल नष्ट हो गई। किसानों के हाथ में आया हुआ निवाला नष्ट हो जाने से सोयाबीन किसानों पर बड़ा आर्थिक संकट आ गया है और खर्च निकालना मुश्किल हो गया है। इस वक्त किसान आर्थिक तंगी में आ गया है। कुछ ऐसा ही हुआ है मुरलीधर तेलरांधे के साथ गिरड के भनगापुर शिवार के अल्प बुधार किसान। इसके चलते इस किसान ने अपनी आंखों के सामने खड़ी सोयाबीन की फसल पर रोटावेटर चला दिया। अल्प बुधारक किसान मुरलीधर तेलरांधे के पास दो एकड़ का खेत है और वह दैनिक मजदूरी करके अपने परिवार का भरण पोषण कर रहे हैं। दो साल पहले जब वह खेत में काम कर रहा था तो बैल ने लात मारी और उसका एक हाथ कोने से मुड़ गया था। इस साल उसने इधर उधर से पैसे जोड़कर दो एकड़ में सोयाबीन की फसल बोई। सोयाबीन बढ़ने की वक्त अत्यधिक बारिश के कारण सोयाबीन की फसल पीली हो गई और खराब हो गई। सोयाबीन के फली में दाना ही नहीं भरा। यह तब कटाई के लिए पैसे कहाँ से लाएं और लाए हुए पैसे कैसे देना, ये सवाल किसान मुरलीधर तेलरांधे के सामने खड़ा हो गया था। आखिरकार किसान ने अपनी आंखों के सामने खड़ी सोयाबीन की फसल पर रोटावेटर चला दिया। किसान हार गया है। अस्सी हजार रुपये नुकसान किसान मुरलीधर तेलरांधे को हुआ है। परिवार की जिम्मेदार का बोझ किस प्रकार वहन करे, ये प्रश्न किसान मुरलीधर तेलरांधे के सामने निर्माण हुआ है। सोयाबीन के लिए निकाला हुआ कृषि बीमा मिलेगा या नहीं, उम्मीद है कि सरकार माए बापा कुछ आर्थिक मदद देगी, ये आशा पे किसान मुरलीधर तेलरांधे है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि यनौरकर की रिपोर्ट।